Friends this is Priyanka. Silver spoon में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बिल्कुल देसी स्टाइल में मटर पनीर बना के दिखाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, झटपट देख लेते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है और लिया है फ्रोज़न मटर। आप फ्रेश मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दो बड़ा साइज़ टमाटो, तीन onion, oil, salt, ginger garlic paste. यहाँ पे है कुछ ज़ीरा, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर। यहाँ पे मैंने कुछ धनिया पत्ता लिया है और है ग्रीन चिली। यहाँ पे मैंने पाँच ग्रीन चिली लिया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे बढ़ा या कम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। मटर पनीर बनाने के लिए हमें कढ़ाई को पहले अच्छे तरीके से गर्म कर लेना है और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पाँच टीस्पून ऑयल। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। अब ऑयल को थोड़ा गर्म होने दें। ऑयल हमारा गर्म हो गया है। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे ऑनियन। ऑनियन हमारा हल्का सा फ्राई होने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। फ्लेम हमेशा मीडियम ही रखना है हमें। थोड़ा सा एक साथ फ्राई कर दें। अभी इसमें ऐड कर दें ग्रीन चिली। टोमेटो और ऑनियन हल्का सा फ्राई हो जाने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो टीस्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट। अब इन सबको हमें अच्छे से थोड़े टाइम के लिए फ्राई कर लेना है। टोमेटो, ऑनियन और ग्रीन चिली थोड़ा सा फ्राई हो गया है। बस अभी ज़्यादा फ्राई हमें नहीं करना है। अभी हम इस मिक्स को पेस्ट बनाएँगे। हम ये मिक्स को एक ब्लेंडिंग जार में ले लेंगे ताकि हम इसे अच्छे से ब्लेंड कर पाए। हम ऐसे ही इसे डायरेक्ट ब्लेंड कर सकते थे, पर थोड़ा सा फ्राई करने से इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो इसे अच्छे से हमें ब्लेंड करना है। देखिए फ्रेंड्स, पेस्ट हमारा बिल्कुल रेडी है। तो सेकेंड स्टेप में कढ़ाई को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। अभी हम कढ़ाई में ऐड करेंगे दो टीस्पून ऑयल। ऑयल हमें ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि पहले ही हम पाँच टीस्पून ऑयल ऐड कर चुके हैं। तो ऑयल को थोड़ा गर्म होने दें।
ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। और इसी के साथ साथ ही हम ऐड करेंगे अपना टोमेटो और ऑनियन का मिक्सचर। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। पेस्ट किया हुआ मसाला को थोड़ी देर चलाने के बाद हम इसमें पाउडर मसाला ऐड करेंगे। तो इसमें ऐड करते हैं एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर और एक टीस्पून धनिया पाउडर। आप इन सारे मसालों को अच्छे से फ्राई कर लें। ऑयल में हम एक टीस्पून जीरा गरम करके इसमें ऐड कर देते हैं। मैं ऐसे ही यूज़ करती हूँ। आप अगर चाहे तो पहले गरम ऑयल में ही जीरा ऐड कर सकते हैं। अभी हम इसमें ऐड करेंगे दो टीस्पून सॉल्ट। अभी आप इसे अच्छे से मिला लें। फ्रेंड्स, कोई कोई मसाला पेस्ट करने के टाइम पे काजू और किशमिश को भी पेस्ट कर लेते हैं, पर मुझे पर्सनली लगता है कि तब मटर पनीर और शाही पनीर के बीच में मतलब टेस्ट कुछ सिमिलर हो जाते हैं, मतलब उन दोनों में ज़्यादा फर्क नहीं रहता है टेस्ट में। तो फिर मुझे ऐसा लगता है कि मटर पनीर का जो टेस्ट है वो थोड़ा सा देसी होना चाहिए और जो शाही पनीर है वो बिल्कुल क्लासी होना चाहिए। तो मैं ये वाला तरीका यूज़ करती हूँ, नहीं तो मटर पनीर बनाने का बहुत सारा तरीका होता है, आप कोई भी एक यूज़ कर सकते हैं, पर मुझे थोड़ा देसी स्टाइल पसंद है। अभी आप इस मसाला को 10 मिनट के लिए कवर करके अच्छे से पका लें, जब तक कि ये मसाला ऑयल ना छोड़ दे। देखिए फ्रेंड्स, मसाला जो है वो ऑयल छोड़ने लगा है, इसका मतलब है मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो गया है। आप एक काम कीजिए, बीच-बीच में कवर को हटा के मसाला को थोड़ा सा चला लीजिए, नहीं तो ये नीचे से बैठ जाएगा। तो मेक श्योर that मसाला जो है वो नीचे बैठे ना। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते हैं और मसाला को ऐसे चला लेते हैं। फिर इस स्टेज में हम मटर ऐड करेंगे। मटर के साथ मसाला को थोड़ा चला ले।
उसके बाद आप ऐड कर दें पनीर। पनीर को थोड़ा केयरफुली ऐड कीजिए। अभी सारे इंग्रेडिएंट्स को हल्के हाथों से एक साथ मिला लें। इसका टेक्सचर देखिए, बिल्कुल इस तरीके से आया है इसका टेक्सचर, एकदम क्रीमी। अब अच्छे से एक साथ मिक्स्ड करके इसे कवर करके थोड़ी देर पकने के लिए छोड़ दें। अब देखिए फ्रेंड्स, मटर पनीर हमारा बिल्कुल बन गया है। अभी हम इसमें हाफ टी स्पून गरम मसाला और थोड़ा धनिया पत्ता ऐड कर दें। इसे अच्छे से चला लें। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है इससे। ये बनके रेडी हो गया हमारा मटर पनीर। ये बिल्कुल देसी स्टाइल में बना है फ्रेंड्स। अभी आप गैस या इंडक्शन आप किसी में भी खाना बना रहे हो तो उसे बंद करके पाँच मिनट के लिए कवर करके छोड़ दीजिए। तो फ्रेंड्स, ये बन के रेडी हो गया हमारा देसी स्टाइल मटर पनीर। तो आप भी इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। I am sure आपको बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Thank you.